Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir live study. MHT CET 2023 exams की इंफॉर्मेशन के लिए बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं कि कब होगी, कैसे होगी, पैटर्न क्या होगा, डेट्स क्या होंगी, ओके, क्या पूरा पढ़ना है या डिलीटेड छोड़ सकते हैं, इस साल क्या होने वाला है MHT CET exam के बारे में। तो आओ चलो डिटेल में देखते हैं ये जो MHT CET 2023 exam में होने वाली है ये क्यों जरूरी है, कैसे एग्जाम होगी, इसका पैटर्न क्या है, स्वरूप क्या है, सब कुछ देखेंगे। ओके, इस वीडियो में लास्ट देखते रहे, पूरी डिटेल देने वाला हूं MHT CET exam की। तो सबसे पहले MHT CET exam का फुल फॉर्म है Maharashtra technical common entrance test for 2023 admissions. ये क्या है कि महाराष्ट्र के अंदर बहुत सारे सीटीज होते हैं, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होते हैं, एमबीए के लिए, एमसीए के लिए, बीएड के लिए, एलएलबी के लिए, होटल मैनेजमेंट के लिए और इसी तरह से इंजीनियरिंग, फार्मेसी और एग्रीकल्चर के लिए बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल डिग्रीज होती हैं जो ट्वेल्थ के बाद होती हैं, जिनके एडमिशंस के लिए एंट्रेंस एग्जाम ली जाती है। कुछ जनरल डिग्रीज होती हैं जैसे बीएससी, बीकॉम, इस तरह की जो डिग्री होती है, बीए होती है, उसके लिए कोई एंट्रेंस एग्जाम महाराष्ट्र में नहीं होती और डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में ट्वेल्थ के बेसिस पर एडमिशन होता है। अब इस वीडियो में जो बात होगी वो बात होगी MHT CET। तो ये एग्जाम स्पेशली इंजीनियरिंग, फार्मेसी और एग्रीकल्चर में जो बच्चे जाना चाहते हैं उन बच्चों के लिए ये ट्वेल्थ साइंस का बोर्ड एग्जाम होने के बाद ट्वेल्थ साइंस के बच्चों के लिए होती है। इस एग्जाम के अंदर दो ग्रुप्स होते हैं, पीसीएम पहला ग्रुप, दूसरा ग्रुप होता है पीसीबी ग्रुप। अगर कोई बच्चे इंजीनियरिंग या फार्मेसी में जाना चाहते हैं तो वो पीसीएम ग्रुप से जा सकते हैं, पीसीबी ग्रुप से फार्मेसी में भी एडमिशन मिल सकता है, इसी तरह से एग्रीकल्चर में भी पीसीबी से कर सकते हैं। ये जो MHT CET exam है यह हर साल मई मंथ के आसपास होती है, लेकिन पिछले दो तीन साल हो गए कोविड के वजह से एग्जाम का टाइम टेबल डिस्टर्ब हो गया था, एग्जाम पोस्टपोन होती जा रही थी। 2021 के अंदर जो एग्जाम है ये अक्टूबर मंथ में हो गई। 2022 इस साल जो ये एग्जाम पोस्टपोन होते होते अगस्त में हो गई। पिछले साल ये इस साल ये जून में अरेंज हुई थी एग्जाम, बट उसे पोस्टपोन करके अगस्त में कर दिया गया। आने वाले 2023 में ये एग्जाम रेगुलर टाइम टेबल के हिसाब से होने के पूरे चांसेस है, जो कि मई मंथ में ये एग्जाम होगी। ये जो MHT CET exam है ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बोर्ड एग्जाम होने के बाद होती है। महाराष्ट्र के अंदर 2021 के अंदर जो बोर्ड एग्जाम कैंसिल हो गए थे, 2000 अंदर बोर्ड एग्जाम जो 20 फरवरी से स्टार्ट होती है उसे 4 मार्च से स्टार्ट किया गया था, 15 दिन लेट, जिसकी वजह से को भी शिफ्ट किया गया था। इस साल 2023 में जो बच्चे बोर्ड एग्जाम देंगे उनका बोर्ड एग्जाम 21 फरवरी से होने वाला है, जो हर साल फिक्स डेट है, 20-21 फरवरी से ही बारहवीं की बोर्ड एग्जाम होती है। इस साल परफेक्ट टाइम टेबल के हिसाब से बोर्ड एग्जाम होने वाला है।
पिछले दो सालों में कॉलेज बच्चे गए ही नहीं थे, ऑफलाइन पढ़ाई हुई नहीं थी। 2021 की बात कर रहे हैं, 2022 वाले बच्चे आधे साल गए थे। अब जो है इस साल जो बच्चे 2022 से 23 में एग्जाम देंगे वो पूरे जून से ही उनका कॉलेज ऑफलाइन चालू है, तो कोई भी डिले होने के चांसेस इस साल नहीं है। मई मंथ में एग्जाम होने की चांसेस है। अब ये जो MHT-CET exam है इसका फॉर्म कब भरा जाता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि जो MHT-CET exam है इसका फॉर्म कब भरा जाता है। तो बच्चों इसका फॉर्म जो है आने वाले दिसंबर से जनवरी महीने में रिलीज होगा, मैक्सिमम जनवरी में रिलीज होता है, जनवरी फरवरी आराम से एक महीना दिया जाता है फॉर्म भरने के लिए। ये फॉर्म कॉलेज वाले नहीं भरते, जैसे कि बारहवीं की बोर्ड एग्जाम की फॉर्म जो होती है कॉलेज वाले भरते हैं, जो कॉलेज का ऑफिस होता है, एडमिन क्लर्क होते हैं, वो लोग बच्चों के फॉर्म खुद अपने लॉगिन से भरते हैं। MHT-CET exam का जब फॉर्म निकलेगा दिसंबर एंड या जनवरी के अंदर, तो आपको खुद इसका फॉर्म खुद के ही घर पे कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल से आप भर सकते हैं। इसके लिए आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाना पड़ता है। अगर आप PCM ग्रुप के से एग्जाम देंगे या पीसीबी किसी एक ग्रुप से तो आठ सौ रुपये फीस होती है। अगर आप चाहे तो PCM और पीसीबी दोनों ग्रुप से एग्जाम दे सकते हैं, 800 प्लस 800 सोलह सौ रुपये फीस होती है ओपन कैटेगरी के लिए। जो कास्ट कैटेगरी होती है उसके लिए ये फीस कम होती है। जो बच्चे दोनों ग्रुप के लिए अप्लाई करेंगे उन्हें दो हॉल टिकट आएगा, दो दिन अलग अलग दिन एग्जाम देने जाना पड़ता है। तो ये MHT-CET exam है, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर मैं पूरा कंप्लीट गाइडेंस दूंगा। ये तो हो गया शेड्यूल के बारे में कि ये मई मंथ में होने वाली है, इसकी फॉर्म फिलिंग जनवरी मंथ में होने के चांसेस है। इसके, इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है उसकी बात करेंगे कि Marking Scheme, paper pattern और Strategy हम देखने वाले हैं। तो ये जो MHT-CET exam है, MHT-CET, इसको ऑर्गेनाइज करने के लिए एक बॉडी है जो महाराष्ट्र का सीटी सेल है, महाराष्ट्र सीटी सेल, ये महाराष्ट्र की एक बॉडी है जो महाराष्ट्र के अंदर जितने भी कोर्सेज होते हैं, प्रोफेशनल डिग्रीज होते हैं, उन हर एक का, जैसे B Ed, L L B, M B A, M C A, hotel management, जितने भी इस तरह के कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होते हैं उन सबको ऑर्गेनाइज करने के लिए सीटी सेल है। जैसे इंडिया लेवल पर जो नीट, जेई की एग्जाम होती है, नेट से नेट की एग्जाम होती है, ये एनटीए कंडक्ट करता है। वैसे स्टेट में महाराष्ट्र के अंदर सीटी सेल जो है कंडक्ट करता है। सीटी सेल खुद का एक ब्राउचर रिलीज करता है, पिछले साल भी रिलीज किया था, उसके पहले भी करता है। अपडेटेड जो है कंडीशंस एंड टर्म्स रिलीज होती है हर साल। इस साल भी जो है अपडेटेड रिलीज होगी, जो ब्राउचर होगी, हैंडबुक जिसको बोल सकते हैं हम लोग, जिसमें बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं इस एग्जाम को लेकर। फिलहाल अभी कोई चेंजेस नहीं है, तो पिछले साल जो 2022 के अंदर ब्राउचर आया था वही अभी तक कंटिन्यू रहेगा। अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो उसके ऊपर मैं नए वीडियो लाकर आपको जानकारी दूंगा। MHT-CET, जैसे मैंने बताया सीटी सेल इसके सारे डिसीजंस लेता है। तो एक वेबसाइट है mahacet.org, वेबसाइट का नाम मैं आपको बताना चाहूंगा, जिस वेबसाइट से आप सब कुछ जो है जान सकते हैं। यह है www.mahacet dot O R G okay इस तरह से ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर जाकर आप इसकी फॉर्म फिलिंग कर पाएंगे। हर एक टाइप की सीईटी की फॉर्म यहीं पर फिल होती है। अब आगे बढ़ते हैं, काफी चीजें मैंने बता दी है। सिलेबस की बात करते हैं कि ये जो एग्जाम है इसका सिलेबस क्या होता है। जैसे कि आपको पता है जेईई मेंस एग्जाम होगी या नीट एग्जाम होगी, इसका सिलेबस जो है एनसीईआरटी के सिलेबस के ऊपर बेस्ड होता है, सीबीएसई का सिलेबस होता है। बट महाराष्ट्र के अंदर जो ये MHT CET exam है, ये महाराष्ट्र का जो टेक्स्ट बुक है क्लास ट्वेल्थ और क्लास इलेवन इसके ऊपर बेस्ड होता है। क्लास ट्वेल्थ का 80 परसेंट सिलेबस और क्लास इलेवेंथ का 20 परसेंट सिलेबस इसमें इंक्लूडेड होता है। यानी कि अगर 100 मार्क की एग्जाम है तो 20 मार्क 11 से आएगा, 80 मार्क 12 से आएगा। इस तरह से 100 मार्क की एग्जाम होती है। अब पूरा का पूरा सिलेबस महाराष्ट्र की जो स्टेट की टेक्स्ट बुक है, गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक, उसी से सेट होता है। अब यहां पर बात करेंगे पैटर्न की, तो एग्जाम पैटर्न में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। अब जेईई मेंस या नीट की बात करेंगे तो वहां पर हर एक सही सवाल के लिए मार्क्स दिए जाते हैं चार मार्क के करीब, और गलत सवाल गलत आंसर मिलने पर माइनस वन हो जाता है, वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग होती है। MHT CET के अंदर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। हाँ, इस एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल क्या होगा, तो जो पीसीएम ग्रुप है उसका लेवल जेईई मेंस एग्जाम को जो है कॉम्पिटेबल रखा गया है। जैसे जेईई मेन एग्जाम का जो लेवल है, डिफिकल्टी लेवल, वो रखने का सीईटी सेल ने डिक्लेयर किया हुआ है। जो नीट एग्जाम का लेवल होता है उस लेवल से पीसीबी ग्रुप का जो है पेपर सेट होता है, ये बताया गया। पहले थोड़े इजी पेपर आते थे पुराने सालों में जब ऑफलाइन एग्जाम होती थी, 2019 से ऑनलाइन एग्जाम्स हो रही है, तब से ये लेवल जो है चेंज कर दिया गया, जेईई मेंस और आ, नीट को कॉम्पिटेबल कर दिया गया। ये जो एग्जाम है इसका पैटर्न कैसा है, तो इस एग्जाम का पैटर्न एमसीक्यू पैटर्न है, कोई थियोरेटिकल क्वेश्चन नहीं आते। जहां पर जैसे इस तरह से क्वेश्चन होगा, इस तरह से क्वेश्चन होगा, इसके चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे और आपको ऑनलाइन तरीके से ये एग्जाम होती है। पहले ऑफलाइन एग्जाम होती थी, अब बिल्कुल ऑनलाइन तरीके से एग्जाम होती है। इसके लिए अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम ली जाती है। जैसे कि पहले ऑफलाइन पेपर होता था तो ऑफलाइन पेपर पूरे महाराष्ट्र में एक दिन डिसाइड होता था, समझो कि ट्वेल्व मई ये डिसाइड हो गया तो ट्वेल्व मई को पूरे महाराष्ट्र में जितने भी बच्चे सीटी दे रहे हैं, समझो पांच लाख छह लाख बच्चे एक ही दिन एक ही टाइम पर जाकर एग्जाम देते थे। बट 2019 से ये एग्जाम ऑनलाइन होने की वजह से इसको अलग अलग शिफ्ट में दिया जाता है। जैसे इस साल अगस्त में एग्जाम हुई थी तो पांच अगस्त, छह अगस्त, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, इस तरह से अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम हुई थी। एक दिन में दो शिफ्ट होते हैं, shift one and shift two. Shift one जो होता है वो सुबह नौ से बारह का होता है, शिफ्ट टू जो होता है दोपहर में दो से पांच का होता है।
बच्चों को अलग अलग शिफ्ट के अंदर हॉल टिकट पे जो भी डेट और शिफ्ट आई है उस शिफ्ट में कंप्यूटर सेंटर्स होते हैं, आईटी सेंटर्स होते हैं या कॉलेजेस के आईटी डिपार्टमेंट होते हैं, वहां पर सेंटर लगता है, बच्चे कंप्यूटर के सामने बैठते हैं, उन्हें कंप्यूटर अलॉट होता है और कंप्यूटर के ऊपर ऑनलाइन तरीके से एक एक क्वेश्चन आते हैं और वो एबीसीडी तरीके से ऑप्शन होते हैं, उसमें से राइट ऑप्शन जो है माउस के जरिए सेलेक्ट करना होता है कंप्यूटर के अंदर। तो इस तरह से ऑनलाइन एग्जाम होती है। अब ये जो एग्जाम है सिर्फ पीसीएम की बात करेंगे तो पाँच से छह दिन चलती है, पीसीबी की बात करेंगे तो छह सात दिन वो भी चलता है। तो ये जो MHT CET exam जब शुरू होगी तो लगभग दस बारह दिन तक, बारह तेरह दिन तक ये एग्जाम चलती है। हर बच्चे अलग अलग दिन अपने हॉल टिकट पर दिए हुए डेट्स और शिफ्ट के हिसाब से एग्जाम देने जाते हैं। तो ये हुई M MHT CET के एग्जाम के मोड के बारे में, ऑनलाइन एग्जाम। अब बच्चा जब उसको हॉल टिकट आ गया है, वो उस तारीख और उस डेट को, उस टाइम को जब सेंटर पे जाएगा तो उसकी पूरी आइडेंटिफिकेशन करने के बाद उन्हें एक कंप्यूटर अलॉट किया जाएगा, उसमें लॉगिन करके दिया जाएगा। बच्चा जो है उसके अंदर क्वेश्चंस पढ़ेगा, क्वेश्चन पढ़ने के बाद जो माउस का पॉइंटर होता है उस पॉइंटर से राइट ऑप्शन जो भी उसे लग रहा है, ए राइट है तो ए को जाके क्लिक कर देगा। इस तरह से फिर यहाँ नेक्स्ट बटन होता है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेगा, ओके बैक करेगा तो पीछे आ जाएगा पिछले क्वेश्चन पे, तो आगे पीछे के क्वेश्चन को स्क्रॉल कर सकता है। यहाँ पर इस तरह से कंप्यूटर पर पैनल होता है जहां पर क्वेश्चंस की नंबरिंग लिखी होती है, तो वो इन नंबर्स को क्लिक करके किसी भी क्वेश्चन पर डायरेक्ट भी जा सकता है, जंप कर सकता है। ठीक है, तो ये हो गया मोड ऑफ एग्जाम। आगे चलते हैं। अब इस एग्जाम के अंदर हम बात करेंगे कि सिलेबस के बारे में, Marking Scheme और सिलेबस की बात करेंगे। ये जो एग्जाम है इसके अंदर आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं बच्चों, या तो आप पीसीएम एग्जाम दे सकते हैं, पीसीएम ग्रुप, या पीसीबी ग्रुप की एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप पीसीएम एग्जाम देना चाहते हैं तो आपके पास पेपर वन और पेपर टू का ऑप्शन होता है। क्या है ये ऑप्शन? पेपर वन और पेपर टू यहां पर दिख रहा है। फिजिक्स केमिस्ट्री मिलके एक पेपर बनता है, फिजिक्स और केमिस्ट्री का एक पेपर होता है, ये एक पेपर होगा, और मैथ्स एक पेपर होता है, मैथ्स। ओके, अगर हम फिजिक्स केमिस्ट्री को पेपर वन बोले तो मैथ्स पेपर टू होगा। ओके, मैथ्स जो है पेपर टू होगा इस तरह से। तो ये पीसीएम ग्रुप होता है। बच्चे पहले फिजिक्स केमिस्ट्री का पेपर ओपन होगा, फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं। फिजिक्स में 50 क्वेश्चन होते हैं, केमिस्ट्री में 50 क्वेश्चन होते हैं। ये हो गया क्वेश्चन के नंबर, ये हो गए मार्क्स। फिजिक्स में 50 क्वेश्चन 50 मार्क के, केमिस्ट्री में 50 क्वेश्चन 50 मार्क के, और मैथ्स के अंदर बच्चों सौ सौ नहीं पचास क्वेश्चन होते हैं, सौ मार्क के, मार्क्स सौ है। ठीक है, तो इस तरह से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हो गए 150, मार्क्स हो गए 200 और टाइम मिलता है तीन घंटे का। अब इसके अंदर भी डिवाइडेड है, जो भी टाइम स्लॉट आपको बताऊंगा। फिजिक्स और केमिस्ट्री को करने के लिए 100 मार्क के लिए हमें डेढ़ घंटे मिलते हैं, ओके, और मैथ्स के लिए आपको डेढ़ घंटे मिलते हैं। यहां पर बता दें फिजिक्स और केमिस्ट्री वन मार्क के क्वेश्चन होते हैं जो मैथ्स होता है वो टू मार्क का क्वेश्चन होता है। ये एग्जाम 200 मार्क की होती है, इसको ध्यान रखेंगे, और 150 क्वेश्चन आएंगे, तीन घंटे का टाइम होता है। इस तरह से ये जो एग्जाम है इसके अंदर ये सब चीजें। अब यहां पर बता दूं कि आपको पहले ही बताया मैंने कि 20% जो है 11 से पूछा जाता है, ओके, 80% सिलेबस जो है वो ट्वेल्थ का होता है, इसको ध्यान में रखना है। तो 100% सिलेबस आपका MHT-CET का होता है। इलेवेंथ के सारे चैप्टर इंक्लूडेड नहीं होते MHT-CET के अंदर, ट्वेल्थ के सारे चैप्टर इंक्लूडेड होते हैं जो ट्वेल्थ बोर्ड में है। बात करेंगे अब, जैसे बात करेंगे यहां पर मैंने बताया कि मार्क्स, तो मार्क्स के अंदर हम बात करेंगे कि 50 मार्क्स, तो अगर 50 मार्क का पेपर है तो उसमें से 10 मार्क जो है इलेवेंथ स्टैंडर्ड का होगा और 40 मार्क जो है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का होगा। अगर हम मैथ्स की बात करते हैं तो मैथ्स का 100 मार्क का पेपर है, मैथ्स का 100 मार्क का पेपर है तो उसमें से 20 मार्क जो है इलेवेंथ का होगा और 80 मार्क्स ट्वेल्थ का होगा। 20 मार्क इलेवन, 80 मार्क ट्वेल्थ, तो इस तरह से होता है। यानी कि यहां पर मैं बता दूं कि मैथ्स के अंदर 10 क्वेश्चन जो है इलेवेंथ से आते हैं, 40 क्वेश्चन ट्वेल्थ से आते हैं, 10 क्वेश्चन, हर क्वेश्चन 2 मार्क का होता है, 10 क्वेश्चन के 20 मार्क, 40 क्वेश्चन के 80 मार्क, टोटल हो गए 100 मार्क्स, 90 मिनट यानी डेढ़ घंटे का टाइम मिलता है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के अंदर एक एक मार्क के क्वेश्चन होते हैं। फिजिक्स के अंदर और केमिस्ट्री के अंदर 10 क्वेश्चन इलेवेंथ से होते हैं, 40 क्वेश्चन ट्वेल्थ से होते हैं, 1 मार्क का क्वेश्चन होता है, तो 10 प्लस 40 50 mark physics, 50 mark chemistry, total 100 mark हो गया। यहां पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अगर PCM ग्रुप की एग्जाम देते हैं, PCM ग्रुप की एग्जाम, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री मिलके 100 मार्क्स होते हैं, ठीक है। मैथ्स अकेला बाहुबली होता है 100 मार्क का। तो यहां पर आपको यह ध्यान देना है कि पूरे 100% सिलेबस का 50% सिलेबस मैथ्स होता है, यानी आधा स्कोर मैथ्स हमें दिलाता है, और 25-25% यानी कि 200 में से 50-50 मार्क फिजिक्स केमिस्ट्री के और 100 मार्क अकेले जो मैथ्स होता है, इस बात को ध्यान रखना है। तो इस तरह से हमारा जो ये पूरा Marking Scheme होता है। बायोलॉजी के अंदर 100 मार्क के 100 क्वेश्चन होते हैं, 20 क्वेश्चन 11 से, 80 क्वेश्चन 12 से होते हैं। आगे बढ़ेंगे, जो क्वेश्चंस है, ओके, यहां पर हम बता रहे हैं कि सबसे बड़ा डाउट बच्चों को ये आता है कि पिछले 2 साल तक डिलीटेड सिलेबस था, बच्चे डिलीटेड सिलेबस के बेस पर बोर्ड एग्जाम देते थे, उनको MHT-CET में उसी आधार पर क्वेश्चन सेट हुए थे, जो डिलीटेड टॉपिक्स थे उसके क्वेश्चन नहीं डाले गए थे। तो क्या 2023 में डिलीटेड सिलेबस कवर होगा? यस, जो डिलीटेड पोर्शन था, डिलीटेड पोर्शन अर्लियर था, जो वो इंक्लूड करके अब होने वाला है। अब आपको 100% सिलेबस की स्टडी करनी है। जो state council educational research and training centre Maharashtra का SCERT है, उनकी तरफ से बोला गया है कि ट्वेल्थ के अंदर, इलेवेंथ के अंदर और जितने भी ट्वेल्थ इलेवंथ के सिलेबस है उसमें 100 परसेंट सिलेबस पर बोर्ड एग्जाम ली जाएगी या कॉलेज की एग्जाम होगी। अब कुछ भी डिलीटेड नहीं होगा। अब अटेंडेंस भी कंपलसरी किया गया है, पहले कोविड की वजह से अटेंडेंस को पूरा लूज कर दिया गया था, ये बात है। तो जब इलेवेंथ और ट्वेल्थ में हंड्रेड परसेंट सिलेबस है तो ऑफकोर्स MHT-CET में भी पूरा ही सिलेबस होगा, डिलीटेड नाम की कोई चिड़िया नहीं होने वाली, तो ये याद रखना है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। सब्जेक्ट में जो इलेवेंथ के सारे चैप्टर इंक्लूडेड नहीं है, यहां पर मैं मार्किंग दूंगा, आपको ध्यान रखना है। जैसे मैं मैथ्स की बात करूंगा, मैथ्स में 10 चैप्टर जो है इलेवेंथ के इंक्लूडेड हैं। कौन से हैं वो 10 चैप्टर? तो ये ट्रिग्नोमेट्री टू जो हमारी eklavya BATCH चालू है यूट्यूब पर, मंडे से सैटरडे चलती है, उसमें फ्राइडे सैटरडे मैथ्स मैं पढ़ाता हूँ Dinesh sir live study channel पर। तो ये चैप्टर अभी अभी मैंने पढ़ा दिया ट्रिग्नोमेट्री टू, ये पहला चैप्टर है। इसके बाद straight line, circle, measures of dispersion, probability, okay, complex number, permutation, combination, function, limit और कंटिन्यू, ये 10 चैप्टर मैथ्स के। इलेवेंथ के ये 10 चैप्टर आपको सीटी के अंदर सिलेबस में है। इलेवेंथ के अंदर मैथ्स के अंदर बहुत सारे चैप्टर है, बट सारे चैप्टर को नहीं पढ़ना होता है। ये 10 चैप्टर 2018 के बाद 2019-20 जो 20 आया था, 2020 ऑनलाइन एग्जाम शुरू होने के बाद, उसके पहले इलेवेंथ के अलग चैप्टर थे, सेट्स एंड रिलेशन था, सीक्वेंस एंड सीरीज था, अलग अलग चैप्टर थे सीटी के अंदर। 2020 के बाद से सिलेबस चेंज हो गया, बुक्स नहीं आ गई 2020 के बाद, तो नए नए चैप्टर्स इंक्लूड कर दिए गए। तो अगर आपके पास कोई पुरानी बुक है और वहां पर दिख रहा होगा कि भाई मैथमेटिक्स के अंदर सीक्वेंस एंड सीरीज दिख रहा है, सेट्स एंड रिलेशन दिख रहा है, तो बिल्कुल पुराना सिलेबस है, ओल्ड सिलेबस, उसको ना देखें। जो मैं अपडेटेड सिलेबस दे, दे रहा हूं ये देखना है। यहाँ पर मैथ्स के अंदर 10 चैप्टर है। अगर आप फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायोलॉजी का इलेवेंथ का सिलेबस देखना चाहते हैं, इलेवेंथ में कौन से चैप्टर है, तो ये सिलेक्टेड चैप्टर है। जैसे फिजिक्स की बात करेंगे, motion in plane, laws of motion, gravitation, thermal properties of matter, sound, optics, electrostatic, semiconductors. तो ये सारी चीजें केमिस्ट्री यहां से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहां से। ओके, अब इसके बाद बात करते हैं ट्वेल्थ का सिलेबस क्या है। तो ट्वेल्थ के अंदर बता दूं आपको, जो भी महाराष्ट्र स्टेट की बुक है उसमें सारे चैप्टर फिजिक्स के, सारे चैप्टर केमिस्ट्री के और पूरे मैथ्स के चैप्टर, मैथ्स वन और मैथ्स टू के सारे चैप्टर इंक्लूडेड है। मैथ्स के टोटल पंद्रह चैप्टर होते हैं। यहां पर बताना चाहूंगा इलेवेंथ से दस चैप्टर, ट्वेल्थ से पंद्रह चैप्टर, टोटल मिलके मैथ्स के अंदर ट्वेंटी फाइव चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। कितने चैप्टर्स पढ़ने हैं MHT-CET में मैथ्स के? पच्चीस चैप्टर। ट्वेल्थ का तो सारा आपका पंद्रह चैप्टर मैथ्स का है। फिजिक्स केमिस्ट्री के अंदर भी जो ट्वेल्थ के अंदर पंद्रह सोलह चैप्टर है वो पूरे हैं। इलेवेंथ के अंदर आपको ध्यान रखना है कि सिलेक्टेड चैप्टर्स ही पढ़ने हैं, ये उसकी लिस्ट है। बहुत सारे बच्चे ढूंढते हैं, मुझे कमेंट करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर बताया है। अब आगे बढ़ते हैं और डिटेल देखते हैं कि भाई सीक्रेट क्या है MHT-CET टॉप करने का? तो इसका सीक्रेट यही है कि भाई पीसीएम और पीसीबी एग्जाम होगी। मैक्सिमम अगर आप फार्मेसी या इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं तो आप पीसीएम ऑप्ट कर सकते हैं। पीसीएम ये जो कॉम्बिनेशन है इस ग्रुप से आप इंजीनियरिंग और फार्मेसी में आगे बढ़ सकते हैं। फार्मेसी के लिए पीसीबी भी चलता है, पीसीएम भी चलता है। अब हम बात करते हैं कि सबसे पहले जो बच्चे टॉप करते हैं उनका तरीका क्या होता है। तो भैया वो ट्वेल्थ में रहते ही ट्वेल्थ के साथ साथ सीईटी की तैयारी करते हैं। पहली बात तो ये है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम खत्म होने के बाद एक डेढ़ डेढ़ से दो महीने का टाइम मिलेगा जो काफी कम होता है सीईटी की प्रैक्टिस के लिए। वो टाइम आपको रिवीजन में डालना चाहिए, आपको रिवीजन करना चाहिए अगर आपने पहले से तैयारी की है तो। सबसे बड़ी बात है कि ट्वेल्थ का सिलेबस और सीईटी का सिलेबस मैच होता है। ट्वेल्थ के वही चैप्टर सीईटी में है 80 परसेंट सिलेबस, इलेवेंथ के दस चैप्टर आपको एक्स्ट्रा पढ़ने पड़ते हैं। ट्वेल्थ में आप वो थियोरेटिकल वो चीजें पढ़ते हैं, वही चीजें आप सीईटी में एमसीक्यू फॉर्म में पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम बच्चों को आता है कि हम बुक्स कौन सी रिफर करें। तो ये बार बार बच्चे बोलते हैं कि ये जो एग्जाम है इसके लिए कौन सी बुक रिफर करनी चाहिए। तो बच्चों आपको बता दूं कि एक ब्रह्मास्त्र नाम की बुक मैंने खुद ने जो है यहाँ डेवलप की है, ब्रह्मास्त्र नाम की बुक। ये जो बुक है ये स्पेशली MHT-CET 2023 देने वाले बच्चों के लिए है। ये एक ई बुक है जो मैथ्स सब्जेक्ट के लिए है। इसी तरह से और केमिस्ट्री सब्जेक्ट के लिए भी बुक्स अवेलेबल है। ये जो बुक है हमारा एक ऐप है, डिस्क्रिप्शन में जिसकी लिंक है, Dinesh Sir नाम से ऐप है, उस ऐप के ऊपर ये ई बुक अवेलेबल है। और इस बुक की खासियत यह है कि 2004 से लेकर 2022 तक जितनी भी बार एग्जाम हुई है उन सारे एग्जाम्स के questions, previous year questions chapter wise form में इस बुक के अंदर अवेलेबल है और उसके सॉल्यूशंस भी अवेलेबल है। 2019, 20, 21 और 22 ये जो चार साल थे ऑनलाइन एग्जाम हुई है। 2022 का एग्जाम्पल देंगे, जब भी ऑनलाइन एग्जाम होती है मैंने बताया अलग अलग शिफ्ट में होती है। लगभग 10 शिफ्ट में एग्जाम हुई थी 2022 में, ऐसे 2021 में। तो एक ही साल के 10-10 पेपर अवेलेबल है। उन पेपर्स को इस बुक में चैप्टर वाइज जो है इंक्लूड किया गया है, बाइफरकेट करके। हर एक चैप्टर के 2022 में कौन से क्वेश्चन आए थे, लॉजिक चैप्टर के या स्ट्रेट लाइन चैप्टर के, वो बहुत अच्छे से बेहतरीन जो है पीडीएफ फॉर्म में यहाँ पर बुक है। ये जो बुक है मोबाइल में ओपन होती है, जिससे आप मोबाइल में इसको रिफर कर सकते हैं, ई बुक है। ओके, ये जो बुक है ये ऑफर प्राइस में, एक एक्चुअल प्राइस इसकी थ्री नाइनटी नाइन रुपीज है, बट नाइनटी नाइन रुपीज में Dinesh Sir ऐप पर अवेलेबल है, एकदम रीजनेबल प्राइस में। Dinesh Sir ऐप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके उसको आप एक्सेस कर सकते हो। ये बुक के बारे में हो गया, बच्चे पूछते हैं बुक के बारे में, बुक की डिटेल मैंने दे दी, इस बुक को आप रिफर कर सकते हैं। ये मैथ्स के लिए था, ऐसे ही फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, फिजिक्स के लिए पीजीएमएन ऐप है मुकेश सर का, वहां पर फिजिक्स का अवेलेबल है सेम इसी तरीके से। केमिस्ट्री के लिए सोविन सर का ऑल अबाउट केमिस्ट्री ऐप है, वहां पर केमिस्ट्री की बुक अवेलेबल है। ओके, अभी फिलहाल डिस्काउंटेड प्राइस में, बाद में उसकी प्राइस बढ़ जाएगी, डिस्काउंट कम हो जाएगा। एक्चुअल उसकी प्राइस थ्री नाइनटी नाइन है, डिस्काउंट करके वो अभी। तो ये बुक की बात हो गई। दूसरा, तैयारी करने के लिए हमें अलग से क्या करना चाहिए? तो बच्चा आप ट्वेल्थ में आपने जो भी चीजें सीखी हैं उन ट्वेल्थ के सिलेबस को बहुत अच्छे से याद रखना चाहिए, उसकी समरी एकदम अच्छे से करनी चाहिए, सारे फॉर्मूला, सारे टाइप्स के क्वेश्चन ध्यान में रखना चाहिए। आपको ट्वेल्थ के ही सिलेबस का रिवीजन करना चाहिए पहले तो, उसके साथ आपको मैक्सिमम एमसीक्यू टाइप की प्रैक्टिस करनी चाहिए क्वेश्चंस की, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की। बहुत सारे आपको शॉर्टकट सीखने होते हैं फॉर्मूले के साथ कि जो लंबे लंबे क्वेश्चंस हैं जिनको टाइम लगता है वो कैसे मैं शॉर्ट में कर लूं। अब यहां पर इस एग्जाम के लिए एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया ये होता है कि इस एग्जाम के लिए आपको, अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो 90 मिनट मिलते हैं 100 मार्क के लिए, ओके, 90 मिनट 100 मार्क्स। और अगर मैं फिजिक्स केमिस्ट्री की बात करूं तो भी 90 मिनट मिलते हैं 100 मार्क्स के लिए। अब यहां पर जैसे आपको पता है 100 मार्क के लिए 100 क्वेश्चन है, यहां पर 100 मार्क के लिए 50 क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये टाइम बहुत कम पड़ जाता है। आप खुद सोचो कि अगर आप 90 मिनट में 100 क्वेश्चन करोगे तो एक मिनट के अंदर अगर आप एक क्वेश्चन करते हो तो 90 मिनट के अंदर 90 क्वेश्चन कर पाओगे, तो और भी 10 क्वेश्चन बच जाएंगे। यानी आपको एक मिनट से भी कम टाइम में फिजिक्स और केमिस्ट्री के सम्स को सॉल्व करना पड़ता है। यहां पर मैं बच्चों को सजेस्ट हमेशा करता हूं कि डेढ़ मिनट के अंदर एक क्वेश्चन को आप लमसम डेढ़ मिनट दो, जिससे करके 90 मिनट के अंदर आपका पेपर खत्म हो जाए। ओके, 90 मिनट के अंदर, उससे पहले ही खत्म हो जाएगा, बट जो बचा हुआ टाइम है वो आप यूटिलाइज कर सकते हो, जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेंथी क्वेश्चन है, उनको सॉल्व करने का। तो ये मेरा सजेशन होता है कि आप इसको करो। अब यहाँ पर क्वेश्चन 50 है, बट ये क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि आप पढ़ के सीधे एबीसीडी तुक्का मार दो या सीधे आंसर आ जाए, जैसे बायोलॉजी में होता है या केमिस्ट्री में होता है कि आपने क्वेश्चन पढ़ा, अरे इसका आंसर तो ए होगा। यहां पर क्या होता है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ता है। सॉल्व करने का आपको परफेक्ट तरीका आना चाहिए। बोर्ड्स का मेथड आता है बट उससे टाइम लग जाएगा, 3-4 मिनट 5 मिनट। आपको शॉर्टकट्स आने चाहिए, फॉर्मूले आना चाहिए, मन में कैलकुलेशन आना चाहिए। जैसे कि एक लमसम हमने बोला 1.5 से 2 मिनट में एक क्वेश्चन सॉल्व करना होता है मैथ्स का, तो ही आप टॉप कर पाएंगे। तो ये कुछ चीजें हैं जिसको आपको ध्यान रखनी चाहिए। यहाँ पर स्पीड बहुत मैटर करता है। जेईई मेंस में जो भी होता है उससे यहाँ पर स्पीड मैटर करता है। स्पीड के साथ साथ आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए, आप जो भी कर रहे हैं वो सही सही आंसर निकालना चाहिए। अगर गलत आंसर निकाला तो 0 मार्क्स हो जाएंगे। मैथ्स का आंसर सही हो गया, 2 मार्क्स मिल गए। अब भले वो सॉल्व करके ला रहे हो या तुक्का मार के ला रहे हो या चीटिंग करके ला रहे हो, अगर आंसर सही हो गया आपको 2 मार्क्स मिलना है। अगर आंसर गलत हो गया 0 मार्क्स होगा, निगेटिव मार्किंग नहीं है। स्पीड और एक्यूरेसी मैटर करता है, इसको ध्यान में रखकर आगे बढ़ना है।
अब आगे बात करते हैं, बुक की बात हो गई, सर हमें इसकी तैयारी करनी है तो हम इसकी कोचिंग क्लासेस वगैरह कैसे लगा सकते हैं। तो बच्चों आप लोग के आसपास कोई ऑफलाइन कोचिंग होगा तो वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, बट आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है और आप स्पेशली मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो मैथ्स की तैयारी मैं करवा रहा हूँ। मेरी एक टॉपर बैच है जो रिलीज हो गई है, टॉपर बैच है, टॉपर्स प्रो बैच, यहाँ पर बताएंगे टॉपर्स प्रो बैच है, जो MHT-CET का जो मैथ्स है, MHT-CET maths, ये पूरा मैथ्स डिटेल्ड कोर्स, यहाँ पर क्रैश कोर्स नहीं बता रहा हूं मैं, ये डिटेल्ड स्पेसिफिक कोर्स है, इसमें सिर्फ MHT-CET की तैयारी कराई जाएगी और ये पूरा डिटेल्ड कोर्स है, लगातार छह से सात महीने यहाँ पर सिखाया जाने वाला है, सिक्स टू सेवन मंथ। यानी अभी नवंबर है, यहाँ दिसंबर से ये चालू हो रहा है, तो ये दिसंबर से लेके पूरे जून तक ये बैच चलेगी। छह से सात महीने का डिटेल्ड कोर्स है, इसका नाम है टॉपर्स प्रो बैच। इसका हमने प्रीमियम वर्जन भी निकाला था जो फुल हो गया है, प्रीमियम में काफी बच्चे एनरोल कर चुके हैं, तो वहां पर अब सीट्स अवेलेबल नहीं है। अगर जरूरत पड़ी तो कुछ दस से बीस सीट और मैं रिलीज कर दूंगा, अगर जरूरत पड़ी कुछ बच्चों को नीड हुई तो। वैसे हम लोग जितने बच्चे कैटर कर सकते थे हमने उतने ले लिए, यहाँ पर अब सीट्स अवेलेबल नहीं है। टॉपर्स प्रो ये जो बैच है मैथमेटिक्स के लिए, इंजीनियरिंग फार्मेसी के लिए जो भी बच्चे करना चाहते हैं उनके लिए ये बैच है जो Dinesh Sir ऐप के ऊपर अवेलेबल है। जैसे मैंने बताया Dinesh Sir ऐप, ये मेरा ऐप है, यहाँ पर मैं मैथ सिखाता हूँ, ओके। और ये डेली इस बैच के अंदर डेली मैथ्स के MHT-CET के लेक्चर्स अवेलेबल होंगे, live lecture, daily maths live lecture, okay, याद रखना ये चीज को। और वो लाइव लेक्चर बाद में रिकॉर्ड होके सेव हो जाते हैं ताकि आप बाद में भी उसको देख सकें। किसी दिन आप लाइव नहीं आ पाते किसी रीजन से तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हो। इस बैच के अंदर PDF नोट्स सारे लेक्चर्स के, डीपीपी असाइनमेंट के रूप में, शॉर्टकट सीरीज, सारे जो मैंने बताया शॉर्टकट्स आने चाहिए वो, टेस्ट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जो टॉपर्स होते हैं, जो लास्ट मोमेंट रिवीजन होता है, रिवीजन के बाद टेस्ट देना बहुत जरूरी होता है। टेस्ट देने से आपको पता चलता है कि आप कितने पानी में हैं, आपके कितने स्कोर आ रहे हैं, आपको कहां रॉन्ग हो रहा है। तो इस बैच के अंदर एक test series chapter wise and full mock length available है, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, शॉर्टकट सीरीज, डीपीपी, PDF नोट्स। इसके साथ ही आपको कुछ डाउट्स होते हैं तो डाउट्स के लिए आपको एक कॉन्टेक्ट नंबर दिया जाएगा, वहां पर आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और आपके डाउट्स हम सॉल्व करेंगे। तो ये है टॉपर्स प्रो बैच। जो प्रीमियम बैच थी मैं यहाँ बता दूं, ये इसके अंदर सारी फैसिलिटीज यही थी, बट इसके अंदर मेंटरशिप दी गई है, इनको एक अलग से पर्सनल नंबर दिया जा रहा है जिस पर ये मुझसे, मिथिलेश सर से और मेरी टीम के मेंटर से डायरेक्टली बात कर सकते हैं। डायरेक्टली बात करने के साथ इनको मोटिवेशन विथ Strategy विथ इनके जो डाउट्स होते हैं मैंने जो बताया वो अलग तरीके से ऑडियो वीडियो के जरिए या तो फिर उनको डायरेक्ट कॉल के जरिए या व्हाट्सएप के जरिए इनकी पर्सनलाइज तरीके से मेंटरशिप के साथ होने वाला है। उनकी जो ग्रोथ है उसकी रिपोर्ट डिस्कस होगी, टेस्ट सीरीज की ग्रोथ, टेस्ट सीरीज में उनके कैसे आ रहा है, ये सारी चीजें मेंटरशिप के रूप में यहाँ पर है। इसकी प्राइस प्रो से थाउजेंड रुपीज ज्यादा थी, अब ये अवेलेबल नहीं है, बट ये टॉपर्स प्रो अवेलेबल है। तो ये हो गया पूरा कैसे तैयारी करें। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि अगर आप MHT-CET की तैयारी करना चाहते हो बहुत बेहतरीन तरीके से, तो इस एग्जाम का paper pattern क्या है, सिलेबस क्या है, Marking Scheme क्या है, इसको कंडक्ट करने वाली वेबसाइट कौन सी है, वेबसाइट के ऊपर किस फॉर्म कैसे भरा जाएगा, एग्जाम कैसे होती है ऑनलाइन शिफ्ट वाइज, इसके लिए बेस्ट बुक कौन सी है, इसके लिए सीक्रेट्स क्या है, टेस्ट सीरीज एक सीक्रेट होता है, ट्वेल्थ के साथ ही सीटी की तैयारी करनी चाहिए, एमसीक्यू पैटर्न में तैयारी करनी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा शॉर्टकट सीखने चाहिए, अपनी स्पीड बढ़ानी चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए। और अगर इसके लिए कोई कोचिंग लगाना चाहते हैं ऑनलाइन रूप से, तो यार हमारे Dinesh Sir ऐप के ऊपर अवेलेबल है। जैसे मैं यहाँ पर सिखा रहा हूँ या यूट्यूब पर सिखाता हूँ, बिल्कुल वैसे ही लेक्चर वहां भी आते हैं। इसकी प्राइसिंग की बात करेंगे, ये जो है कोर्स है टॉपर्स प्रो, इसकी प्राइस अभी डिस्काउंटेड प्राइस जो है वो वन नाइन नाइन एट ये चल रही है। डिस्काउंट के बाद ये प्राइस का डिस्काउंट जो है ज़्यादा दिया गया है, डिस्काउंट के बाद ये प्राइस है, ये अभी बढ़ जाएगी प्राइस, ये लगभग जो टू फोर नाइन नाइन होने वाला है, डिस्काउंट खत्म होने के बाद ये प्राइस हो जाएगी। तो अगर आप आना चाहते हैं टॉपर्स बैच में तो आ जाइए। महाराष्ट्र के अंदर रेगुलर बेसिस पर बेस्ट तरीके से डिजिटल बोर्ड पर इस तरह से वीडियो लेक्चर बहुत ही बेहतरीन इस बैच के अंदर हो रहे हैं, तो जरूर इस बैच में ज्वाइन हो जाइए। MHT-CET से रिलेटेड आपको अगर कुछ भी डाउट है तो आप तुरंत इस वीडियो के नीचे कमेंट करके अपने डाउट पूछ लीजिए। ये जानकारी अगर आपको पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में। Bye everyone, take care.